उत्तर पर्देश के मुख्य मंत्री योगी आदिते नात के पिता आनंद सिंग बिस्ट का सोमवार सुभें दिल्ली एंस में नीदन हो गया लिवर और किट्नी में समस्या के कारण उन्हें 13 मार्च को एंस में भरती करवाया गया था लेकिन मल्टिपल और्गेन फेल होने के कारण रविवार देर रात हालत ज्यादा भिगड़ गई आनंद सिंग का अंतिम संस्कार उत्रा खंस्तित पैतरी गाव पंचूर में मंगलवार को होगा योगी ने पिता के निधिन पर शोक व्यक्त करते हुए बताया कि वे यूपी में करोना संकट और लोगडाउन के कारण पिता के अंतिम दर्शन नहीं कर पाएंगे उन्होंने परिवार से अपील की है कि सोशल डिस्टैंसिंग का पालन करते हुए अंतिम क्रिया संपन करवाएं एम्स में भरती रहे आनंद सिंग को देखने रविवार रात को भाजपा अध्यक्ष जेपी नड़ा ग्रिह मंत्री अमिशाहा और पार्टी के संगठन महासचीव बीयल संतोष पहुँचे थे मुख्य मंत्री योगी आधिते नाथ को जब पीता की निधन की जानकारी मिली तो वे करोना से संबंदित टीम 11 के साथ बैठक कर रहे थे इस दोरान वे कुछ देर के लिए स्टब्द हो गई उनकी आखे नम्न हो गई फिर भी उन्होंने अधिकारियों के साथ बैठक जारी रखे राजे पाल अनंदी बेन पटेल सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव ने आनंद सिंग के निधन पर शोक व्यक्त किया है मुख्यमंत्री योगी ने परिवार को एक मामरिक पत्र लिखा है इसमें उन्होंने कहा है अपने पुझ्जे पिता जी के कैलाश वासी होने पर उन्हें भारी शोक है वे मेरे पुर्वा श्रम के जन्मदाता थी अंतिम श्रणों में उनके दर्शन की हार्दिक इच्छा थी लेकिन करोना वाइरस के खिलाफ देश की लड़ाई को यूपी की 23 करोड जनता के हित में आगे बढ़ाने का करतव्य बोथ के कारण मैं नहीं पूंच सका कल यानि 21 अप्रेल को अंतिम संसकार में लोगडाउन की सफल था और करोणा को परास्त कराने की रणनीतिक है कारण भाग नहीं ले पा रहा हूं अपील करता हूँ कि अंतिम संसकार में कम से कम लोग शामिल हो लोगडाउन के बाद दर्शनार्थ आऊंगा यह तस्वीर मार्च 2017 की है जब योगी अधितेनात यूपी के सीयम बने थे तब उत्राखंड में उनके पैत्रिक निवास पर परिचनों में खुशी की लहर थी 1991 में सेवा निर्वित हुए थी आधितेनात के बच्पन का नाम अजे सिंग बिष्ट है उन्होंने बच्पन में ही परिवार छोड़ दिया था और गोर अक्षक नात मंदिर के महंत और नात संपरदाय के संथ आवेद्यनात के पास चले गए थी बात में आवेद्यनात की ज लिख कर हमारी चैनल को लाइख, शेर और सब्सक्राइब करेंगा थैन्ने वाली